नमस्कार, इस अंक में आप झारखंड के गांव टोला से जुड़े 50 खबर सुनेंगे, जो कि क्राइम, साइबर अपराध, सड़क दुर्घटना, लोगों की समस्या से जुड़े खबर शामिल होंगे। यदि आप अपना समस्या भेजना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर सत्तर तैंतीस जीरो छब्बीस आठ सौ बहत्तर पर भेज सकते हैं, जो कि इस अंक में अगले दिन शामिल होगा। हरमू मैदान में 5 दिसंबर को लोन मेला का आयोजन किया जाएगा। इसमें रांची नगर निगम क्षेत्र के सत्ताईस सौ अठहत्तर फुटपाथ दुकानदारों को बिना शर्त के दस दस हजार रुपये लोन दिया जाएगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से झारखंड के दुमका, पलामू व हजारीबाग मेडिकल कॉलेज में दाखिला लेने का आग्रह किया है। jharkhand police 2015 के द्वितीय मेधा सूची जारी करने को लेकर मोराबादी मैदान में आज पाँच दिनों से सफल अभ्यर्थी धरना पर है। बता दें, इस कड़ाके ठंड में सत्तर से भी अधिक सफल अभ्यर्थी धरना दे रहे हैं, लेकिन सरकार का कोई ध्यान नहीं है। PLFI sub zonal commander Krishna Yadav ने पुलिस पूछताछ में खुलासा किया है कि लॉकडाउन में संगठन की आर्थिक स्थिति खराब होने के कारण लेवी मांगी थी। पतरातू व केरेडारी थाना क्षेत्र स्थित बिंजा गांव से अवैध कोयला लदे तीन हाईवा सहित सात को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। राज्य स्तरीय मुख्यमंत्री स्वच्छता विद्यालय 2019-20 कार्यक्रम में उत्कृष्ट मध्य विद्यालय बालीजोर को पाँच स्टार एवं दुमका जिला के लगभग 50 चयनित विद्यालयों को चार स्टार दिया गया है। देवघर नगर थाना के बाईपास टाउन निवासी दिलीप कुमार ने साइबर थाना में लगभग तीन लाख रुपए अवैध निकासी की लिखित शिकायत दिया है। कोडरमा थाना अंतर्गत इंदरवा के पास रांची पटना रोड पर गुरुवार शाम सड़क हादसे में एक युवक की मौत हुई। कोडरमा के डोमचांच के पारहो जंगल में गश्ती के दौरान वनरक्षी पर 20 से 25 लोगों ने हमला कर दिया है, जिसमें वनरक्षी राजेश कुमार घायल हो गए। धनबाद के किसानों ने केंद्र सरकार के खिलाफ विरोध नीतियों के खिलाफ प्रधानमंत्री व कृषि मंत्री का पुतला दहन किया। किसानों ने तीनों बिलों को काला कानून बताया। दुमका जिला के सरैयाहाट थाना क्षेत्र के खोजहा गांव में एक दूल्हे की अर्थी शादी से पहले उठ गई। बता दें, दूल्हे की शादी 11 दिसंबर को थी। अनियंत्रित बाइक से टकराने से मौके पर मौत हो गई। राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने मानव तस्करी के मास्टरमाइंड पन्ना लाल के सहयोगी मुरहू गांव निवासी गोपाल उरांव को खूंटी से गिरफ्तार किया है। पलामू जिला में चलाए जा रहे मतदाता पुनरीक्षण कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए शशि रंजन ने बैठक की, जिसमें योग्य का नाम मतदाता सूची में न छोड़ने का आदेश दिया है। हजारीबाग के बरही थाना अंतर्गत गौरिया कर्मा निवासी रीना देवी का एकलौता पुत्र अभिषेक कुमार, जो उन्नीस वर्ष का था, फांसी लगाकर आत्महत्या कर लिया है। दुमका पुलिस ने नक्सलियों के बड़ी वारदात को अंजाम देने के नापाक इरादे को नाकामयाब करने में सफल रही है। बता दें, मसलिया क्षेत्र के जंगल से भारी मात्रा में विस्फोटक सामग्री बरामद किया गया।
गिरिडीह के छोटकी खरगडीहा के कारोबारी मुकेश सिंह के घर डकैती कांड के दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। देवघर उपायुक्त ने कोरोना के प्रति लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से स्वच्छता किट का वितरण किया। धनबाद के महुदा क्षेत्र के तेलमोचो ग्रामीण जलापूर्ति योजना चालू कराने को लेकर ग्रामीणों के साथ विधायक ढुलू महतो ने दबाव बनाया है। रामगढ़ जिला में विश्व दिव्यांग दिवस पर दिव्यांगों ने नगर परिषद के खिलाफ मोर्चा खोल पाँच प्रतिशत आरक्षण की मांग को लेकर धरना पर बैठे। पाकुड़ स्थानीय के के एम कॉलेज के सेमेस्टर छः के छात्र 9 दिसंबर से पहले परिणाम प्रकाशित करने की मांग किया है। लोहरदगा उपायुक्त ने गाजीपुर उत्तर प्रदेश से छुड़ाए गए आठ बंधुआ मजदूरों को लोहरदगा जिला में पुनर्वासित करने के उद्देश्य से बैठक आयोजित की। बैठक में जिला शिक्षा अधीक्षक को मुक्त कराए गए बंधुआ मजदूरों के बच्चों को आवासीय विद्यालय में नामांकित करने का निर्देश दिया है। झारखंड प्रोफेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष आदित्य ने ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर से मिलकर Jharkhand skill development training centre को पुनः खुलवाने की मांग की है। पलामू जिला के पांकी में गुरुवार को पुलिस और नक्सली के बीच मुठभेड़ हुई, जिसमें अत्याधुनिक हथियारों का जाखिरा मिलने से पुलिस में हड़कंप मच गया है। पाकुड़ जिला में विभागीय अधिकारियों की लापरवाही के चलते स्थानीय पुराना सदर अस्पताल के गोदाम में रखा लाखों रुपए के तिरपन हजार केजी डीडीटी बरामद हुआ। बता दें, उसे राज्य मलेरिया पदाधिकारी के निर्देशानुसार उठाकर चाईबासा ले जाया गया। पलामू में सिविल सर्जन के निर्देश पर एचआईवी जांच कैंप लगाया गया, जिसमें 126 लोगों ने जांच कराया है। झारखंड में संक्रमण बढ़ने का आकलन करने के लिए चलाए गए विशेष जांच अभियान के नतीजे झारखंड के लोगों में हर्ड इम्यूनिटी विकसित होने के संकेत दे रहे हैं। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने स्वास्थ्य कर्मियों की नियुक्ति में तेजी लाने की बात कही है। अनगढ़ा में सोलहवीं champion trophy football tournament match 10 December को खेला जाएगा, वहीं 27 दिसंबर को फाइनल होगा। जमशेदपुर के डीएसपी पर हजारीबाग की रहने वाली एक युवती ने यौन शोषण का आरोप लगाई है। इसे लेकर राज्य की राज्यपाल, मुख्यमंत्री और डीजीपी से शिकायत की गई है। ठंड में रूम हीटर व ब्लोअर का ज़्यादा उपयोग न करें, नहीं तो स्वास्थ्य से जुड़े परेशानी हो सकती है। एएनएम व जीएनएम की वार्षिक परीक्षा 11 दिसंबर को निर्धारित की गई है। परीक्षा ऑफलाइन संचालित की जाएगी। रामगढ़ के गोला में एक युवक का शव दो दिनों से घर में पड़ा रहा। ग्रामीणों ने इस मामले में हत्या की आशंका बता रहे हैं। रांची के कांके अंचल स्थित कोकदोरो के 55 एकड़ जमीन घोटाले पर सरकार ने जांच का आदेश दिया है। विश्व हिंदू परिषद ने अयोध्या में बन रहे राम मंदिर निर्माण के लिए पूरे देश में धन संग्रह के लिए 44 दिनों में 55 करोड़ राम भक्तों से संपर्क कर योजना बनाई है। लोहरदगा शहरी क्षेत्र के बारवा टोली के तेल मिल में काम करने वाले मशीन ऑपरेटर की दुर्घटना में दर्दनाक मौत हो गई है।
कर्मा थाना क्षेत्र के जोगिनी गांव निवासी 28 वर्षीय सुनील कोल की सुबह 9 बजे तालाब में डूबने से मौत हो गई। झारखंड अधिवक्ता मंच ने झारखंड आंदोलन के प्रखर नेता राजकिशोर महतो के आकस्मिक निधन पर गहरा शोक व्यक्त करते हुए कहा, झारखंड ने एक सच्चा सपूत को खो दिया। दरोगा नियुक्ति परीक्षा को चुनौती देने वाली याचिका पर हाई कोर्ट में 4 जनवरी को सुनवाई होगी। रांची रेल मंडल में बने 60 कोच आइसोलेशन वार्ड का इस्तेमाल नहीं हो सका। बता दें, रेलवे ने इसे दोबारा सामान्य कोच में बदलने की काम शुरू कर दिया है। अब आपके घर से या शहर से कचरा उठा है या नहीं, एक मशीन बताएगी। बता दें, इसे लेकर रांची नगर निगम में रेडियो फ्रीक्वेंसी ऑटोमेटिक मशीन लगेगी। टुंडी व सिंदरी के पूर्व विधायक राजकिशोर महतो की अंतिम यात्रा शुक्रवार सुबह 10 बजे निकलेगी। जीएसटी के घाटे की भरपाई के लिए झारखंड सरकार ने केंद्र से बेवजह टकराव टालने का निर्णय लेते हुए केंद्र सरकार के सुझाए फार्मूले पर अमल की पहल की है। अब अन्य राज्यों की तरह झारखंड सरकार ने भी जीएसटी क्षतिपूर्ति की भरपाई के लिए विकल्प एक चुनने का निर्णय लिया है। धनबाद क्रिकेट एसोसिएशन ने धनबाद उपायुक्त को पत्र लिखकर 9 महीने से बंद घरेलू क्रिकेट मैच को फिर से चालू करने का आग्रह किया है। कृषि नीति 2020 के खिलाफ ऑल इंडिया कृषक खेत मजदूर संगठन ने रांची जिला में बिरसा चौक पर कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर का पुतला दहन किया। धन्यवाद। वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। साथ ही साथ आप यदि व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से डायरेक्ट जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप में सिर्फ न्यूज ही भेजें, अन्य चीज़ ना भेजें और आप जिस जिला से हैं उस जिला के ही व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़े। Thank you.